आज की Bag हम ये कुर्ती से बनाएंगे।
ये हमने दो पीसेस लिए, 16.5 इंच बाय 12.5 इंच। 12.5 इंच इसकी हाइट है और 16.5 इंच विड्थ है। इसके पीछे हमने ये कैनवास अटैच किया दोनों के पीछे। इसमें से एक पीस लेती हूँ। ये 16.5 इंच की साइड है तो हमने ऐसे फोल्ड किया। हम इसके ऊपर मार्क करेंगे। ये फोल्ड साइड है और ये ओपन साइड है। तो यहाँ पर यहाँ से यहाँ से हमने 2 इंच का मार्क किया, 2 इंच का। यहाँ से भी यहाँ तक 2 इंच का मार्क किया। ये होने के बाद यहाँ से यहाँ तक भी ऐसे 2 इंच का एक हल्का सा हम इसे डॉट करेंगे। इसके बाद यहाँ से 1.75 इंच का हम मार्क करेंगे, 1.75 इंच का। और यहाँ से ये जो 1.75 इंच का मार्क है यहाँ तक हमने ऐसे किया और ये हम ऐसे क्रॉस में जोड़ेंगे ऐसे। इसके बाद यहाँ से 2 इंच का मार्क, यहाँ से 2 इंच का मार्क और कोई भी ऐसे राउंड चीज़ लेके ऐसे राउंड करेंगे। और ये होने के बाद यहाँ से ये जो मार्क है ऊपर से 1.75 इंच का, यहाँ से हम यहाँ तक ऐसे जोड़ देंगे। कटिंग करते हैं। ये जो राउंड शेप दिया था यहाँ से हम ऐसे कटिंग करेंगे। और यहाँ से ऐसे। तो ये पीस ऐसे बनेगा। ऐसे ही हम इसके ऊपर शेप देंगे।
ऐसे हमने ये दोनों पीसेस कटिंग किए। ये होने के बाद ये जो साइड का बेस है वो कट करने के लिए हमें ऐसे फोल्ड करना है। यहाँ से हम ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हमने मार्क किया, ऐसे ही यहाँ से ऐसे फोल्ड किया और यहाँ पर मार्क किया। और ये मार्क से यहाँ तक कितना होता है वो हम देखेंगे और इसका बेस का पीस कटिंग करेंगे। ये हमने इसी के साइज़ के दो अस्तर के पीसेस कटिंग किए और यहाँ हम दो पॉकेट्स बनाने के लिए 16 इंच बाय 9 इंच के ये दो पीसेस लिए हैं। एक हम अस्तर के ऊपर पॉकेट बनाएंगे और एक फैब्रिक के ऊपर। इसके ऊपर हम एक विंडो पॉकेट बनाएंगे। ये हमने 16 इंच बाय 9 इंच का अस्तर का पीस लिया, इसके ऊपर सेंटर का मार्क किया है और यहाँ से 1 इंच, यहाँ से 1 इंच, यहाँ से 1 इंच और ये बॉक्स हमने आधे इंच का बनाया। और ये अस्तर की उल्टी साइड है। यहाँ सेंटर का मार्क, ऊपर से 3 इंच मार्क किया और यहाँ ऐसे फोल्ड किया और सेंटर का मार्क किया। ये सेंटर और ये सेंटर जो 3 इंच का मार्क है हमने ऐसे रखा। और ये जो बॉक्स बना है इसके ऊपर हम पहले सिलाई करेंगे। ऐसे हमने सिलाई की। सिलाई होने के बाद ऐसे फोल्ड करते हैं। पहले एक छोटा सा कट करेंगे ये जो सेंटर का मार्क किया है उसके ऊपर। इसके बाद यहाँ से और यहाँ कॉर्नर पर हम क्रॉस में कटिंग करेंगे, ऐसे ऐसे ही यहाँ दोनों साइड कटिंग होने के बाद हम यहाँ से अंदर की साइड करते हैं। ऐसे हमने अस्तर अंदर की साइड किया। ये होने के बाद 9 इंच की जिपर ली, इसके अंदर रनर डाला, रनर की साइड ऐसे रहेगी और ये हम इसके अंदर डालेंगे ऐसे और इसके ऊपर सिलाई करेंगे। ऐसे हमने जिपर की चारों साइड सिलाई की। सिलाई होने के बाद ये अस्तर ऐसे ऊपर की साइड करते हैं।
यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। ऐसे हमने ये पॉकेट बनाया, तीनों साइड सिलाई की। जैसे हमने ये पॉकेट बनाया ऐसे ही हम ये दो अस्तर के पीसेस हैं, उसमें से एक अस्तर का पीस लेंगे। ये 9 इंच की जिपर, ये 9 इंच बाय 16 इंच का अस्तर का पीस। ऐसे ही हम अस्तर के ऊपर पॉकेट बनाएंगे। ये हमने एक 7 इंच बाय 7 इंच का फैब्रिक लिया, इसके पीछे ये पेपर कैनवास हमने अटैच किया है। सीधी साइड, अस्तर की सीधी साइड के ऊपर चारों साइड हम सिलाई करेंगे। इतनी space हम छोड़ेंगे, इतनी space हमने छोड़ी है। ये होने के बाद ये कॉर्नर्स हम कट करेंगे। सीधी साइड करते हैं। देखिए ऐसे हमने सीधी साइड किया, ये ऐसे ओपन space है और यहाँ हमने सेंटर का मार्क किया। ये साइड ऐसे डिज़ाइन खड़ी है तो हमने ऐसे ऐसे ली और यहाँ से हमने 4 इंच का मार्क किया। ये सेंटर मार्क किया है, यहाँ पर भी सेंटर का मार्क किया। ऊपर की साइड में हम पहले सिलाई करेंगे। ऊपर से हमने सिलाई की और ये सेंटर का मार्क, ये सेंटर का मार्क, ऊपर से 4 इंच का मार्क है, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ऐसे हमने ये पॉकेट बनाया। ये हमने दो बेल्ट के लिए फैब्रिक लिया है, ये प्लेन फैब्रिक है और इसका मेजरमेंट है 30 इंच बाय 4 इंच का। इसे सेंटर से फोल्ड किया। ये 1 इंच का बेल्ट है, ये बेल्ट हम इसके अंदर डालेंगे। ये जो सेंटर का फोल्ड किया है यहाँ पर ये बेल्ट हम ऐसे रखेंगे। यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड और ये ऐसे दोनों साइड सिलाई करेंगे और ये दोनों बेल्ट बनाएंगे। ऐसे हमने ये दोनों बेल्ट बनाए 30 इंच के। ये होने के बाद ये दोनों पीसेस हम लेंगे। ऊपर से 3 इंच का मार्क किया, एक लाइन ड्रॉ की और ये सेंटर का मार्क है। सेंटर से 3 इंच एक साइड में, 3 इंच एक साइड में, ऐसे ही हमने इसके ऊपर किया। और ये जो बेल्ट है, ये बेल्ट हम देखिए, ये जो मार्क किया है, मार्किंग के बाहर थोड़ा सा ये लाइन ड्रॉ की है, इससे 1/4 इंच नीचे की साइड में हम इसके ऊपर सिलाई करेंगे। ऐसे ही ये दूसरी साइड यहाँ देखिए, ये बेल्ट जोड़ने के बाद हमने ये 5 इंच का फैब्रिक लिया, इसको सेंटर से ऐसे फोल्ड किया ऐसे, और यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड, ऐसे ये हमने पट्टी बनाई ऐसे, और ये हम इसके ऊपर जोड़ेंगे ऐसे ऐसे, यहाँ और यहाँ हम सिलाई करेंगे ऐसे ही इसके ऊपर। ये हमने 16.5 इंच की जीपर ली। ये दोनों पीस हमने ऐसे सुंदर से जॉइन किए। ये होने के बाद ये फ्रंट साइड का पार्ट हम लेंगे। जिपर यहाँ जिप की सीधी साइड, फैब्रिक के सीधी साइड के ऊपर, और एक प्लेन अस्तर का पीस है और एक पॉकेट जॉइन किया हुआ। तो प्लेन अस्तर का जो पीस है वो हम लेंगे, अस्तर की सीधी साइड जिप के बैक साइड में यहाँ हम सिलाई करेंगे। ये हमने अस्तर जॉइन किया। ये जोड़ने के बाद ऐसे ये पीछे की साइड में करते हैं, यहाँ टॉप स्टिच, और ये अस्तर और फैब्रिक हम साथ में जोड़ेंगे। ऐसे हमने ये पीस जॉइन किया। ये जोड़ने के बाद ये पॉकेट की साइड ऐसे रखी, ऐसे रखी, इसके ऊपर ये जिपर सेपरेट भी कर सकते हैं। ऐसे रखा ये बेल्ट साइड में, और ये साइड ऐसे रखी। यहाँ सिलाई होने के बाद ये साइड ऐसे, यहाँ टॉप स्टिच और ये अस्तर और फैब्रिक हम यहाँ तक साथ में जोड़ेंगे। ऐसे हमने ये दोनों साइड जॉइन किए। जोड़ने के बाद दो रनर लिए, दोनों साइड से एक एक रनर डालेंगे। दोनों साइड से एक एक रनर डाला। ये हमने एक फैब्रिक, अस्तर और ये कैनवास जॉइन करके एक पीस बना। इसका मेजरमेंट है 32 इंच बाय 6 इंच का। ये हमने यहाँ से ऐसे फोल्ड किया था और यहाँ से यहाँ तक कितना होता है वो देखकर हमने ये पीस कटिंग किया। ये होने के बाद यहाँ पर यहाँ से 1 इंच का मार्क करेंगे 1 इंच यहाँ से 1 इंच और यहाँ से यहाँ तक 7 इंच का और एक लाइन ड्रॉ करेंगे जैसे मैंने की है। यहाँ से ऐसे 7 इंच का और ऐसे ही हमने यहाँ किया है। और सेंटर का मार्क करेंगे। सेंटर का मार्क किया दोनों साइड और ये होने के बाद ये जो मार्क किया है इसके ऊपर हम कटिंग करते हैं ऐसे ही यहाँ पर, और ऐसे ही हम दूसरी साइड कटिंग करेंगे यहाँ पर भी। इसके बाद यहाँ हमने सिलाई की। कट करने के बाद ये फैब्रिक का पीस हम लेंगे, यहाँ ये साइड में ऐसे जोड़ेंगे दोनों साइड। हमने ये दोनों साइड जॉइन किए और इसके ऊपर पाइपिंग की। पाइपिंग होने के बाद ये साइड ऐसे करेंगे और यहाँ टॉप स्टिच, ये टॉप स्टिच यहाँ से भी ऐसे कर सकते हैं, यहाँ और यहाँ, यहाँ ऐसे दोनों साइड हमने टॉप स्टिच किया। टॉप स्टिच होने के बाद ये थोड़ा सा अगर एक्स्ट्रा फैब्रिक है यहाँ से तो हम एक्स्ट्रा ये ऐसे क्रॉस में कटिंग करेंगे ऐसे, दूसरी साइड में भी। इसके बाद ये जो सेंटर का मार्क किया था, ये सेंटर का मार्क और ये सेंटर का मार्क हम जोड़ेंगे और पहले पिन से जोड़ेंगे। देखिए ये मैंने एक साइड जॉइन की यहाँ से ऐसे और इतना ये राउंड बचा है। कभी भी ये पीस बड़ा होना नहीं चाहिए। ये अगर बड़ा होता है तो हम कैसे एडजस्ट कर सकते हैं ये मैं आपको बता देती हूँ। ये जो राउंड है इसके ऊपर हम छोटे छोटे से कट करेंगे ऐसे। ये कट करने के बाद हम इसको जोड़ देंगे। देखिए बहुत आसान है ये जॉइन करना। देखिए ऐसे यहाँ से भी, तो इस तरह से हम ये साइड ऐसे जोड़ देंगे।
जैसे हमने ये साइड कट करके जॉइन की, ऐसे ही ये राउंड हम जोड़ेंगे। ऐसे हमने दोनों साइड जॉइन किए। जोड़ने के बाद हम सिलाई के बाहर का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हम कट करेंगे और इसके ऊपर पाइपिंग करेंगे, जैसे हमने ये पाइपिंग की है। ऐसे हमने दोनों साइड पाइपिंग की। पाइपिंग होने के बाद हम यहाँ से सीधी साइड करेंगे। देखिए इतनी सुंदर ये Bag बनी है। यहाँ एक पॉकेट बनाया, यहाँ पर भी आप जिप का पॉकेट बना सकते हैं और ये बैक साइड में एक जिप का पॉकेट है, अंदर की साइड में भी एक जिप का पॉकेट है। इतनी बड़ी ये Bag है अंदर की साइड में। यहाँ एक जिप का पॉकेट। ऐसे आप छोटी बड़ी साइज के भी बना सकते हैं। देखिए इसका फिनिशिंग बहुत सुंदर ये Bag बनी है।